सब्सक्राइब दोस्तों का स्वागत है आपके अपने चैनल और इंडिया में कैसे हैं आप लोग दोस्तों के समय में आपको लेकर आए हैं यह गेट वरो फलिया यह पीछे आपको देख सकते हैं और यहां की खुबसूर की बारिश के समय में हम आपको दिखाते हैं दोस्तों सफर की शुरुआत हम कर रहे हैं गोरेगाउं इस्ट से यह गोरेगाउं इस्ट का स्टेशन आप यह देख सकते हैं और ये पूरी यहां पर बाहर गाओं के लिए जाने के लिए ट्रेन सब यहीं से क्रॉस होकर जाती हैं दोस्तों एक्चुली मुंबई जो है लंबई में पूरा बसा हुआ है और ये पूरा गोरे गाओं का खुबसूरत मनोहद रश्या आप ये देख सकते हैं इसी ट्रेन भी लोकल चालू हो चुकी है दोस्तों मुंबई में लेकिन इसका टिकट जो है कोस्टी है और आप नॉर्मल ट्रेन से जाते हैं तो गोरे गाओं से चर्जगेट जाने के लिए आप 10 रुपे में ही पहुँच सकते हैं लेकिन इसका टिकट जो है डिर सो से दो सो रुपे टिकट लगता है दोस्तों इसी ट्रेन का और दोपेर के समय हम कभी जाते हैं तो इतनी फीड नहीं मिलती है या फर्स क्लास में आप बैठ सकते हैं उसका भी टिकट सस्ता पड़ता है एसी की अपिक्ष्र और ये खुबस सुरत जगा है दोस्तों ये मुंबई की और यहां पर बड़े बड़े कंपनी के यहां पर आफिसेज हैं इंडिया बुल्स है इंडिया बुल्स का यह आफिस के सामने आप यह देख सकते हैं दोस्तों ये लोवर परेल में आता है और यहां पर पुराने जो मिल्स थे उनको अभी कपड़ा बनाने वाली मेज थे हलाकि बहुत सारे मजदूरों को नुकसान हुआ दोस्तों उनकी रोजी रोटी चली गई लेकिन इश्वर है सभी के ख्याल रखता है आगे पीछे जब वो किड़े मकोडों पसू पक्षी पसू पक्षी सभी को खिलाता है तो इनसान तो लोवर परेल स्टेशन जैसा कि हमने आपको बताया था लोवर परेल का बहुत ही खुबसूरत दोस्तों यहां पर ये मुंबई की बिल्डिंग्स दिखती है और बड़ा ही अनन दाता है तो जो खुबसूरत जगा है वो ही हम आपको बता रहे हैं और दोस्तों अगर आप ग के बेंडरा के बाद दादर और उसके बाद में ये मुंबई सेंटर तो बीच के स्टेशनों पर नहीं रुकती है स्लो ट्रेन जो है बीच के सभी स्टेशनों पर रुक जाती है और आपको मुंबई में अगर जल्दी फास्ट ट्रेवल करना है तो फास्ट ट्रेन पकड़ि हैं ऐसा ही हमने भी किया कि हां हमारी यूट्यूफ फैमिली जल से जल अच्छी और खुबसूरत जगा देखे यह हम आपको लेकर पहुंच चुका हैं यह मुंबई सेंट्रल स्टेशन यहां से जितनी भी राजधानी हैं दोस्तों दिली के लिए जो है तेजस राजधानी हु सब यहीं से चलती है गोल्डन टेंपल भी यहीं से चलती है बनका और मुंबई सेंट्रल के बाद में ट्रेने सभी स्लो हो जाती है यह चर्णी रोड स्टेशन यहां पर हम पहुंच चुके हैं अभी जैसे गनपति आने वाला है यहां पर बड़े बड़े गनपतियों का व सरजन दोस्तों किया जाता है और चर्णी रोड स्टेशन के बाद में मरीन लाइन्स स्टेशन आता है मरीन लाइन्स स्टेशन पर यहां पर दोस्तों बड़े बड़े स्टेडियम यहां पर आ जाते हैं मरीन लाइन्स और चर्णी गेट के बीच में ही और बहुत ही खुबस और यहीं से जो है मरीन ड्राइव जो है शुरू हो जाता चर्णी रोड से और यह पूरा मरीन लाइन्स का खुबसूरत स्टेशन को आप देख सकते हैं बहुत ही सारे स्टेशन काफी अच्छे बने हुए हैं और समुदर की हवाएं बहुत ही अनंद देती हैं दोस्तों और य दोस्तों ये मुंबई की शान आन बान शान ये वान खेड़े स्टेडियम दोस्तों मुंबई का जहां पर की सबसे बड़े-बड़े मैचिस जो है मुंबई में यहीं पर होते हैं आई पील हुआ वर्ल्ड कप हुआ जो भी मैचिस होते हैं दोस्तों मुंबई में यहीं पर यह हैं और यह इस्टाइशन जो है बिल्कुल चर्ज गेट स्टेशन से लगा हुआ है ये हम आपको दिखा रहे हैं ये आप ये देख लेजिए यहां पर ये वान खिड़े इस्टिडियम और यह कैमेरे को पैन कर रहे हैं और यह पहुँच चुके हैं हम चर्च गेट स्टीशन तो कितना आसान है आप अगर वान खेड़े स्टीडियम अगर आप पहुँचना चाहते हैं चर्च गेट में एक और स्टीडियम है ब्रेबॉन स्टीडियम बिल्कुल वो चर्च गेट स्टीशन से वो भ आप देख सकते हैं बहुत ही खुबसूरत बहुत ही बड़ा शेड डाल के दोस्तों इसको बनाया गया है अमिजी ने गाना गाया था चर्च का गेट है लेकिन चर्च है लापता दोस्तों वाके ही यह बात सही है और यह यहां से अब हम आपको 137 नंबर की बस में लेकर जा र भी जा सकते हैं किसी से भी अगर जहां दो पेसे बचते हैं तो बचाईए और जहां खर्च करना है वहां खर्च कीजिए यह हम आपको लेकर आच चुके हैं ताज महल होटल दोस्तों यहां पर आप जितना चाहे उतना खर्च कीजिए आपकी जेब में जितना पैसा है दोस अबसूरत चगह दोस्तों यहां पर पसू पक्षी मैंने बताया आपको कि पसू पक्षी को भी खलाता है उपर वाला और यह ट्रैवल की बस यहां पर ओपन बस डबल डेकर बस भूआने के लिए चलती है दोस्तों आदा एक गंटे के लिए आप इसमें गुम सकते हैं और बह संसून के मौसम में जो समुद्र में घुमने का जो प्रतिक्रिया रहती है उसे बंद कर दिया जाता है क्योंकि समुद्र की लहरों को आप देख लिए कितने उफान पर रहती है कुछ भी दुरगटना हो सकती है इसी वजह से मचुवारों को और जो यहां आसपास में घुम बारिश के मौसम में समुद्र की लहरे बड़ी ही जबरदस्त हो जाती है और उनसे बचने के लिए सेफटी पॉइंड ओव यू से कोई भी बोटिंग नहीं की जाती है और कोई भी समुद्र में नहीं जा पाता है और बस दूर से आप समुद्र का मजा लीजिए समुद्र क लहरों का आनंद लीजिए यह आप देख सकते हैं कितने जबर्दस्त तरीके से दोस्तों यह समुद्र की लहरे आती है और वाटर लेवल कभी तो दोस्तों इतना पूरा उपर तक आ जाता है पूर्ण मासी के रोज अगर आपको समुद्र की जो लहरों को देखना है तो दोस् सबसे ज्यादा हाई टाइड रहता है दोस्तों कहीं पर भी आप समुद्र में के पास अगर आप जाएंगे और यह ताज होटल का इंट्रेंस गेट दोस्तों यह यहाँ पर अंदर आप कोई भी वेक्ति अंदर जा सकता है कोई वो बात नहीं है और बस थोड़ा सा जेब ख कर आप शॉपिंग भी कर सकते हैं और यह वापस से हमने अब निकल रहे हैं यहां से क्योंकि इसके बाद आपको नेक्स्ट वीडियो आपके लिए अच्छा लेकर आएंगे यह सामने ही आप ताज होटल को देख सकते हैं और अपना ख्याल रखिए मुंबई का वीडियो ए मुंबई शेहर में उन सभी का आप आनद ले सकते हैं तो लिंक दबाईए देर ना करते हुए और चलिए आपसे फिर नेक्स वीडियो में फिर मुलाकात होगी आपसे गुडबाई नमस्ते सलाम सस्रेकाल अपना ख्याल रखिए फिर मिलते हैं मानसून के मौसम में